हेलो फ्रेंड्स, zara boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको गले में piping निकालने का एक तरीका सिखाऊंगा जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल और आसान लगेगा। तो ये सीखने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों गला यहाँ पे देखिए मैंने छोटा सा ही पीस लिया है क्योंकि मेरे को सिर्फ गले में आपको सिखाना है। तो क्या करना होगा, हम इसे इस तरीके से पहले ओपन कर लेते हैं। बैक साइड से हमें अपना गला रखना होगा। तो ये हमारा गला हमने कटिंग कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस कट से दूसरे कट तक ऐसे मिलाना है और इसे दोस्तों बिल्कुल बिल्कुल क्रीज क्रीज पे ना इक्वल करके ऐसे रख लेना है। देखो आप देख सकते हैं बिल्कुल इक्वल है। फिर यहाँ पे आपको चौक लेना है और इस तरीके से निशान लगा लेने हैं, जिससे जब आप गला जमाओगे तो आपका जो है गला एक बराबर अच्छी तरीके से जम जाए, ठीक है। ये आपको इस तरीके से निशान लगा लेने हैं, ध्यान से आप देख लें, ये निशान लगा लें। अब आपको क्या करना है, इसे हटा देते हैं हम। अब दोस्तों इसके नीचे जिस कलर की भी ये piping आपको चाहिए, ठीक है, बस याद रखें कि इतना कपड़ा होना चाहिए कि आपका गला इतना इतना हिस्सा आपका पूरा आराम से आ जाए। तो हम इसे गले को, ये कपड़े को इतना कटिंग कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको मशीन पे चल के बताते हैं किस तरीके से आप बहुत आसानी से इसमें piping निकाल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों जिस कलर की piping चाहिए उस कपड़े को नीचे रखें, उसके ऊपर आपको इस तरीके से अपना जहाँ भी piping निकाल रहे हैं, फ्रंट हो या बैक हो, आपको इस तरीके से रख लेना है इक्वल, ठीक है। ये हमने रख लिया सही से। अब अपने इस गले को जो हमने निशान लगाए थे आपको इस तरीके से रखना है, ठीक है। निशान से निशान मिल के आएगा तो ऑटोमेटिक गला सही बैठ जाएगा। अब दोस्तों इसमें जितनी चौड़ी आपको piping चाहिए, बारीक सिलाई से याद रखें, बारीक सिलाई से आप इस पर सिलाई लगा लें। और इस तरीके से दोस्तों सिलाई लगाते हुए पूरे गले की शेप में आपको लगानी सिलाई। और फिर इसको ऐसे घुमा के फिर दोबारा जो निशान है दोस्तों, निशान से निशान आप ऐसे मिलाएंगे तो ये ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पर आपका बिल्कुल अच्छी तरीके से गला मिलके आ जाएगा। तो इसको भी हम इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे। और दोस्तों सिलाई लगाने के बाद आपको क्या करना है, ये कपड़े को कटिंग करेंगे, लेकिन ये पूरा बराबर से नहीं काटना, आपको थोड़ा थोड़ा छोड़ के कपड़ा जो है कटिंग करना है, वरना बराबर से काटोगे तो कपड़ा piping के बाद निकल जाएगा। तो इतना इतना छोड़ के हम कटिंग करेंगे पूरे कपड़े गले को इस तरीके से। अब कटिंग करने के बाद ये वाला हिस्सा आपका ऐसे होगा, तो हमें ये ऐसे घुमाना है। और घुमाने का जो भी कलर का कपड़ा आप piping के लिए ले रहे हैं इसको आप अंदर की तरफ करेंगे और यहाँ पे जितनी piping आपको सिलाई लगाई थी वो piping आपके यहाँ पे देखिए इस तरीके से निकल आएगी। अब हमें क्या करना है दोस्तों, आपको इसकी जड़ में सिलाई लगानी है थोड़ी सी। सिलाई लगाने के बाद जब ये आपका पूरा अटक जाए तो आपको इसे इस तरीके से करना है और नीचे की तरफ से कपड़ा ऐसे खींचना है, ठीक है। जब कपड़ा खींचेंगे तो सही से आप इस piping को अच्छी तरीके से बिठा लें। नीचे से देखिए ऐसे कपड़ा खींचना है और आराम आराम से इस कपड़े को ऐसे बिठा लें। तो ये देखिए बिल्कुल हमारा फिनिशिंग के साथ दोस्तों ये कपड़ा बैठ जाता है। और उसके बाद दोस्तों इस पर लगाते हैं हम सिलाई।
और सिलाई दोस्तों बिल्कुल जड़ में होनी चाहिए, आपको दिखा देता हूँ। ये इस तरीके से लगाएंगे तो बिल्कुल फिनिशिंग में piping आपकी निकल के आएगी। फिर आपको क्या करना है, इसी तरीके से दोस्तों ये वाला हिस्सा आपको ऐसे करना है और इसको फिर दोबारा piping जितनी चाहिए, क्योंकि इक्वल piping दिखानी है तो हमें थोड़ा थोड़ा सेट करना पड़ेगा। आराम से कपड़ा खींच के जब आपको लगे बिल्कुल सही है तो वहीं पे आपको रोक के सिलाई लगाएं। तो इस तरीके से दोस्तों आपके देखिए piping निकलनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। इसी तरीके से आपको ऐसे फोल्ड करते हुए कपड़े को ऐसे खींचना है नीचे से और piping की जो शेप आ जाएगी आपकी अच्छी तरीके से, ठीक है। इसकी जड़ में आपको सिलाई लगानी है। आप देख सकते हैं बहुत फिनिशिंग के साथ दोस्तों piping हमारे यहाँ निकलने लगी। तो ये आपको बहुत बढ़िया तरीका है piping निकालने का। और मैं आपको ये भी बताऊंगा वीडियो के एंड में कि किन किन गलों में इस तरीके से piping निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हर गले में piping नहीं निकलती। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे हाफ में जिस तरीके से फिनिशिंग में piping निकाली है, इधर भी आपको बिल्कुल उसी तरीके से सिलाई लगा के piping बना लेनी है। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने पूरे में piping निकाल ली। अब क्या करना है, हमें इससे कपड़े को ऐसे करना है और ये जो बुकरम है इसे भी हमें सेट करना है। तो हमें क्या करना है, इस कपड़े को ऐसे piping वाले कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है बुकरम के बराबर से, यहाँ लगानी सिलाई। इस तरीके से आपको यहाँ दोस्तों सिलाई लगानी है। कपड़े कपड़े को बराबर से बुकरम के ऐसे मोड़ते जाएँ, ठीक है। ये देखिए जितना भी कपड़ा है इसको बुकरम के बराबर ऐसे मोड़ते हुए यहाँ पे सिलाई लगानी है। और जब आप हाफ में आ जाएंगे गले के तो दोस्तों आप यहाँ पे हाफ उतार सकते हैं, इस तरीके से सिलाई लगा के यहाँ पे उतार लो। और अब जो यहाँ में आपने सिलाई लगाई है इसे आप कटिंग भी कर सकते हो। याद रखें कटिंग करते वक्त आइडिया होना चाहिए, अगर आपको दिक्कत होती है तो आप इसे हटा के अच्छी तरीके से कटिंग करें, ऐसा ना हो आप कपड़ा कमीज़ का कटिंग कर दें, ठीक है। मैं काफ़ी ऐसे निकालता रहता हूँ तो मेरी आदत बनी हुई है, तो आप अपने हिसाब से काम करेंगे वरना आपका कपड़ा भी कट सकता है। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से आपकी दूसरी फिनिशिंग हो जाएगी, ठीक है। अब इसी तरीके से आपका जो ये वाला हिस्सा है इसे भी ऐसे फोल्ड करके पूरे में सिलाई लगा के अब इसे भी कटिंग कर लेते हैं। फिर मैं आपको piping की लुक दिखाता हूँ और ये भी बताऊँगा कि किन किन गलों में इस तरीके से आप piping निकाल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारी piping निकल चुकी है और बैक साइड से आप देखेंगे ये फिनिशिंग से हमारा ये भी बन चुका है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें आप ध्यान से देखें, ये इसमें आपका जो ये तरीका है तो किस तरीके से दोस्तों आप इसमें piping निकालेंगे वो आपको पूरा इसमें मैं दिखा चुका हूँ, ठीक है। लेकिन किन किन गलों में आप ये piping निकाल सकते हैं इस तरीके से, तो दोस्तों जिसमें आपकी नोक ना हो, याद रखें जिसमें आपकी ज़्यादा गोलाई और ज़्यादा नोक ना, मतलब नोक ना हो, उसमें आप निकाल सकते हैं। जैसे कि आपका वी गला हो गया, गोल गला हो गया, सीधा स्वीट हार्ट गला हो गया, बहुत से ऐसे गले हैं जिसमें उसमें आप इस तरीके से निकाल सकते हो। लेकिन नोक वाली जगह पे दोस्तों ये piping काम नहीं करेगी। तो दोस्तों अगर आपको ये piping लगाने का तरीका पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching.